जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, बड़ी खबर, जी हाँ, 14 New High Thrust ENGINE का उपयोग AMCA advance medium combat aircraft program के लिए TD टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर के रूप में व्यवहार किया जाएगा। जी हाँ, DRDO का GTRE gas turbine research and establishment के नए 110 kilo newton class thrust engine के लिए Safran या Rolls-Royce ब्रिटिश कंपनी के साथ एक समझौते को समाप्त करने की योजना बना रहा है, जिसका उपयोग भारत के MK2 फाइटर को पावर प्रोवाइड करने के लिए उपयोग किया जा सकता है, व्यवहार किया जा सकता है, जो इस वर्ष के मध्य तक start R and D research and development शुरू होगा और 2035 तक प्रोडक्शन में जाएगा, जो सीधे होगा पीएम कार्यालय के तरह और एक राष्ट्रीय परियोजना के रूप में लिया जाएगा, जिसके लिए परियोजना की मंजूरी जल्दी होने की संभावनाएं हैं। जी हाँ, मीडिया को बताया गया है कि समझौते की तारीख से 3 साल के भीतर समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद लगभग 8 यूनिट्स, जी हाँ, 8 न्यू इंजन का निर्माण किया जाएगा, जो कि फर्स्ट फेज में, जिनका उपयोग ग्राउंड टेक्निकल डेमोन्स्ट्रेटर इंजन के रूप में व्यवहार किया जाएगा, जिनका उपयोग इंजन को विभिन्न कॉन्फ़िगरेशन या बिना आफ्टर बर्नर सेक्शन के परीक्षण के लिए उपयोग किया जाएगा। सो फ्रेंड्स, हमारे चैनल एनालिटिक्स को देखते हुए हमें ऐसा लगता है कि हमारे वीडियोस को ज़्यादा देखा जाता है लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया जाता है। सो फ्रेंड्स, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि एक वीडियो को बनाने के लिए बहुत ही रिसर्च किया जाता है। हमारे तरफ से हर रोज ये कोशिश किया जाता है कि हमारे सब्सक्राइबर्स को सबसे आगे रखने के लिए, क्योंकि हम 75% से ज़्यादा डिफेंस अपडेट सबसे आगे दिखाते हैं हिंदी में। ये फर्स्ट फेज में होगा, जिनके बाद परियोजना 6 और फ्लाइंग टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर इंजन के निर्माण के लिए आगे बढ़ेगी। जी हाँ, जिनका उपयोग कार्यक्रम के लिए तैयार किए गए Flying Test Bed aircraft AMCA में किया जाएगा। ध्यान रखें, ये न्यू इंजन में hot humid Indian weather condition, भारतीय मौसम की स्थिति का सामना करने के लिए हायर Dry Thrust होगा, ताकि AMCA MK2 अपने आफ्टर बर्नर को शामिल किए बिना सुपर क्रूज कर सके। जी हाँ, जिसके कारण कम से कम 4 इंजन अकेले कोर कॉन्फ़िगरेशन में होंगे। ध्यान रखें, इंजन बाद में T D B F two engine deck based fighter में अपना रास्ता साफ करेगा और MK2 program पहला इंजन है जो भारतीय परिस्थितियों में काम करने के लिए अनुकूल है। फ्रेंड्स, ध्यान रखें, ये जरूरी है क्योंकि अन्य इंजन आमतौर पर hot ह्यूमिड इंडियन वेदर में पावर में 10 से 20% की गिरावट देखते हैं, तो इसे ध्यान रखते हुए इंजन का विकास किया जा रहा है। बड़ी बात यह है कि DRDO का lab gas turbine research and establishment GTRE HAL Hindustan Aeronautics Limited ने इंटरनेशनल इंजन पार्टनर के साथ प्रोग्राम को शुरुआत के साथ 7 वर्षों के भीतर नए इंजन के डेवलपमेंट टेस्ट को पूरा करेगा। जी हाँ, और 2 साल के भीतर इंजन का पहला सेट फर्स्ट सेट डिलीवरी करना शुरू कर देगा। साथ साथ GTRE ने नए इंजन के मूल्य के लिए 20% ग्रोथ मार्जिन रखने की योजना बनाई है, ताकि ये इंजन 6 जनरेशन प्लेटफॉर्म के ऊपर जा सके। जी हाँ।